Hi guys, welcome back to my channel CR kitchen blogs. Guys, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ नारियल के तेल में प्याज का उपयोग बहुत ही बढ़िया है और लाइफ में अलग अलग तरीके से बहुत ही काम आते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और वीडियो को पूरा देखें, तभी आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पर मैंने देखिए प्याज लिया है और प्याज आपको बिल्कुल रेड वाला प्याज होता है वो लेना है और इसको आगे से और पीछे से दोनों तरफ से कट कर लेंगे। तो प्याज कई तरीके के होते हैं, सफ़ेद भी होते हैं, रेड भी होते हैं, थोड़े से हल्के कलर के भी होते हैं, पिंक। तो आपको ये रेड वाला लेना है, इसके ज़्यादा अच्छे गुण होते हैं जो मैं रेमेडी बनाने वाली हूँ उसके लिए। और इसका छिलका उतार लें। अब आपको बीच में कट लगाना है और एक पीस को लेकर के इस तरीके से छोटे-छोटे कट लगाने हैं, जो कि बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी हो जाएंगे। और बिल्कुल छोटे कट लगाओगे तो आपको बनाने में बहुत ही आसानी होगी। तो इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में इसको कट कर लेना है। अब मैं एक कटोरी में इनको डाल लेती हूँ। अब आपको कुंडी लेनी है जिसके अंदर चटनी कूटते हैं, वो वाली पत्थर की, और इसके अंदर ये प्याज डाल लेंगे। और अब इसको कूटना है और बारीक कूट लेना है, बिल्कुल पेस्ट की तरह। एक पेस्ट बना लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, ये आप मिक्सी में भी पीस सकते हो और क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा बना सकते हो, वो आपकी मर्ज़ी है। तो ये देखिए, इतना एक प्याज का पेस्ट बन गया है। और इसके अंदर रस देखिए, ताज़ा प्याज लेना है, रस वाला प्याज लेना है, सूखा प्याज नहीं लेना है, उसके अंदर रस नहीं निकलेगा तो हमारी रेमेडी भी अच्छी नहीं बनेगी। तो ये देखिए, आधा चम्मच है बड़ा वाला। अब आपको एक कटोरी लेनी है और कोई भी कपड़ा लेना है और कपड़े में ये प्याज डाल करके और निचोड़ करके इसका रस निकाल लेंगे। तो ये देखिए, मैं दिखाती हूँ एक छोटे से प्याज में कितना रस निकला है। ये देखिए, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, प्योर जूस होना चाहिए प्याज का। तो ये देखिए कितना जूस निकला है एक प्याज में। ये लगभग आधा चम्मच है बड़ी वाली। अब आपको इंडक्शन लेना है और उसके ऊपर रखना है फ्राई पैन और फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है। और अब इसके अंदर डालना है आपको नारियल का तेल।
मैं ये रेमेडी नारियल के तेल में बना रही हूँ क्योंकि और भी ज़्यादा हेल्दी बनेगी। आप चाहो तो सरसों के तेल में भी बना सकते हो। फ्लेम को मीडियम रखना है और इसको गर्म कर लेना है तेल को। अब आपको लेना है मेथी, जो अचार में और सब्ज़ी में तड़के में यूज़ करते हैं, वो वाली मेथी। और ये मैंने डेढ़ चम्मच ली है। ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, सभी को पता होगा। तो सब्ज़ी में डाल के भी बाय बादी के लिए खाते हैं, जैसे एसिडिटी हो जाती है, किसी को तेज़ाब बनता है, उसके लिए बहुत ही अच्छी है और वैसे भिगो के खाने में बहुत अच्छी है। तो इसी तरीके से ये रेमेडी जो मैं बना रही हूँ वो भी बहुत ही हेल्दी बनने वाली है। मेथी को भून लेना है, ये देखिए इस तरीके से। जब इसका कलर चेंज हो जाए इस तरीके से ब्राउन कलर का, वैसे ये येलो कलर की थी, तब इसके अंदर आपको प्याज का रस डालना है जो हमने निकाल करके रखा था। अब प्याज के रस का कैसे पता चलेगा कि ये पक गया है? इसको पकाना है, हिलाते रहना है, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। फ्लेम को मीडियम रखना है और चम्मच से इस तरीके से हिलाते रहना है, छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी, ये गलती नहीं करनी है। अगर छोड़ दोगे तो मेथी जो है काली पड़ जाएगी और हमारा पूरा तेल जो है ये भी काला हो जाएगा और अच्छा नहीं बनेगा और इसके गुण जो है वो भी नष्ट हो जाएंगे जलने से। तो इस तरीके से आपको लगातार इसको चलाते रहना है तेल को, और फ्लेम को कम या ज़्यादा बीच बीच में आप कर सकते हो, पर इसको हिलाते रहना, इसको छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी। तो इसका कैसे पता चलेगा कि ये प्याज का रस पक गया है? तो मेथी के दाने जो है थोड़े थोड़े ये देखिए फूल गए हैं प्याज में पकाने से, और तेल भी साथ में। अभी तो इसका कलर देखिए वाइट नज़र आ रहा है आपको प्याज का रस डालते ही, और जब ये पक जाएगा एक तो इसका कलर जो जैसा था वैसा हो जाएगा, और एक जो ये देखिए झंझनाहट हो रही थी, झाग उठ रहे थे बुलबुले रस डालने के बाद, वो बंद हो जाएंगे उठने, ये देखिए, क्योंकि फ्लेम तो अभी भी चालू है, बंद नहीं हुई है, और बुलबुले उठने, झाग उठने बंद हो गए हैं। तो इसका मतलब है कि हमारा प्याज का रस जो है वो अच्छे से पक गया है और अब ये रेमेडी जो है हमारी तैयार है। अब आपको ऑफ़ कर देना है फ्लेम और इसको नीचे उतार लेंगे और नीचे उतार करके इसको ठंडा कर लेना है। अब आपको एक कोई भी खाली डिबिया लेनी है। ये आप 10 दिनों के लिए, 15 दिनों के लिए स्टोर करके रख सकते हो। वैसे तो ये एक साल भी ख़राब नहीं होगा। मैंने यहाँ पे क्वांटिटी कम बनाई है तो लगभग 10 दिनों के लिए बनाई है। इस तरीके से आप 10 दिन, 15 दिन के लिए बना सकते हो और यूज़ कर सकते हो। उसके बाद आप दोबारा से बना सकते हो। तो ये पूरी मेथी भी इसके अंदर डाल देंगे और ये तेल भी इसके अंदर डाल देंगे, कोई भी चीज़ इसकी वेस्ट नहीं करेंगे।
ये मेथी जो है इसके अंदर पड़ी रहेगी तो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी। तो अब मैं आपको बताती हूँ इसका यूज़ कैसे करना है और किस लिए करना है। वैसे तो आप कई तरीके से इसका यूज़ कर सकते हो, दर्द के लिए, जोड़ों के दर्द के लिए, स्किन के लिए और वेंस के लिए। तो मैंने जो बनाया है ये तेल, ये मैंने हेयर ऑयल बनाया है बालों के लिए, जो डेंड्रफ हो जाता है उसके लिए और दो मुँहे बाल हो जाते हैं, बिल्कुल पतले बाल हो जाते हैं, झड़ते बहुत ज़्यादा है, उनके लिए मैं ये तेल बनाया है। तो इस तरीके से आप देखिए उंगलियों के आगे वाले छोर पे लगा करके और जड़ों में आपको बालों की जड़ों में मसाज करनी है और बालों की जड़ों से लेकर आखिरी छोर तक अच्छे से इसकी मसाज करें और नहाने से पंद्रह मिनट पहले आप इसका यूज़ करें और पंद्रह मिनट बाद आप धो लें। कम से कम तीन बार तो यूज़ करें ही करें हफ्ते में, चाहे तो आप पूरे हफ्ते भी इसका यूज़ कर सकते हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और आप चाहें तो इसके अंदर तेल और भी मिक्स कर सकते हैं, जैसा कि मैं ये देखिए आपको दिखा रही हूँ, इस तरीके से मिक्स करके आप और भी ज़्यादा भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से आप एक साल के लिए स्टोर करके इस तरीके से तेल बना करके रख सकते हो। तो ये बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा है, स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है, दर्द के लिए बहुत ही अच्छा है। मैंने यहाँ पे बालों के लिए बनाया है, आप अपनी मर्ज़ी से किसी भी चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हो। बढ़िया वाला हेल्दी हेयर ऑयल बन करके हमारा ये तैयार हो गया है। तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएं। अगले वीडियो तक के लिए bye bye and take care.